नमो नमः, सबको मेरा नमस्कार। आज मैं आपको संस्कृत में घटिका समय लेखनम समझाऊंगी कि संस्कृत में समय को किस तरह लिखते हैं, टाइम को किस तरह संस्कृत में लिखते हैं, इसके विषय में आज आप जानेंगे। घटिका यहाँ पे घड़ी बनाई हुई है, देखिए बहुत सारी घड़ियाँ हैं, तो मैं आपको इनके माध्यम से बताऊंगी कि इन घड़ियों में कितना समय हुआ है, कितने बजे हैं। तो देखिए इस घटिका में चतुर्वादनम चार बजे, यदि यहाँ पे घड़ी की सुई यहाँ पे होती तो हम बोलते पंचवादनम, षट्वादनम, यहाँ पे होती छः पे षट्वादनम, सप्तवादनम, अष्टवादनम, नववादनम, दस वादनम, एकादश वादनम, द्वादश वादनम। इस तरह से आप समझ गए कि जब ऐसे समय पूरा हो तो उसको वादनम कहते हैं। एक वादनम, दो वादनम या द्वावादनम, त्रयोवादनम, चतुर्वादनम, पंचवादनम, षट्वादनम, सप्तवादनम, अष्टवादनम, नववादनम, दसवादनम, एकादशवादनम, द्वादशवादनम। यदि आपको समझ नहीं आ, आ रहा हो तो आप मुझे कमेंट करके अवश्य बताएं। आप बजे को बोलते हैं वादनम। आगे घटिका में यहाँ पे बताया गया देखो, द्वादश वादनम बारह बजे, बारह बजे। आगे है सवा, देखिए यहाँ पे सवा चार हैं तो स्पाद चतुर्वादनम, स्पाद चतुर्वादनम, सवा को बोलते हैं स्पाद, स्पाद चतुर्वादनम। यहाँ पे स्पाद पंचवादनम, स्पाद षट्वादनम, स्पाद सप्तवादनम, स्पाद अष्टवादनम। जैसे सवा पाँच, सवा छः, सवा सात, सवा आठ, सवा नौ, तो आप स्पाद जोड़ देंगे उसके साथ, स्पाद लगा देंगे, स्पाद पंचवादनम। यहाँ पे घटिका में स्पाद चतुर्वादनम दर्शाए गए हैं। आगे है देखिए यहाँ पे साढ़े चार, तो साढ़े को बोलते हैं सार्ध, सार्ध चतुर्वादनम, सार्ध चतुर्वादनम। यदि यहाँ पे साढ़े पाँच होते तो सार्ध पंचवादनम, सार्ध षट्वादनम। इस तरह से आप समझेंगे कि साढ़े को बोलते हैं सार्ध, बजे को बोलते हैं वादनम। उसके बाद सवा, सवा को बोलेंगे स्पाद, साढ़े को बोलेंगे सार्ध चतुर्वादनम। आगे है पौने पौने पाँच का समय है। पादोन पंचवादनम, पौने को बोलते हैं पादोन। पादोन पंचवादनम, फिर दोबारा समय बताया गया है पंचवादनम। तो एक बार फिर से समझ लीजिए लीजिए वादनम। वादनम, देखिए यहाँ पे समय पूरा है। द्वादश वादनम, सवा पाद चतुर्वादनम, साढ़े सार्ध चतुर्वादनम, पौने पादोन पंचवादनम, आगे है पंचवादनम। इस तरह से आप इन्हें समझिए। अब इनका मैं थोड़ा सा आपको वाक्य प्रयोग समझा देती हूँ। इदानीम कः समयः, अब क्या समय है। जैसे पूछते हैं कि क्या टाइम हुआ है, तो अब क्या समय है। इदानीम अष्टवादनम, इस घटिका में दर्शाया गया है इदानीम अष्टवादनम, अब आठ बजे हैं। दिव्या अष्टवादने विद्यालयं गच्छति, दिव्या आठ बजे विद्यालय जाती है। देखिए अब यहाँ पे घटिका है। इदानीम कः समय, अब क्या समय है। इदानीम इदानीम सार्ध चतुर्वादनम, साढ़े चार बजे हैं। अभी कितने बजे हैं? साढ़े चार बजे हैं। अहम सार्ध चतुर्वादनम पुस्तकम पठामि, मैं साढ़े चार बजे पुस्तक पढ़ता हूँ। मैं मैं अहम, अहम को कहते हैं म, मैं संस्कृत में, मैं अहम, अहम सार्ध चतुर्वादनम पुस्तकम पठामि। ये जो अंग की बिंदी है इसको म पढ़ते हैं। आगे अब हमारे पास इदानीम कः समयः, देखिए इस घटिका में अब क्या समय है। इदानीम पंचवादनम, अब पाँच बजे हैं। इदानीम का अर्थ है अब। त्वं पंचवादने मित्रं पत्रं लिखसि, तुम पाँच बजे मित्र को पत्र लिखती हो। तो इसे आप अच्छी तरह से इन वाक्यों को समझें तथा व्यवहार में लाएं। यदि आप व्यवहार में लाएंगे तो आपको जल्दी से समझ आएगा, जल्दी से याद होगा। यदि आपने समय पूछना हो तो आपने क्या कहना है? इदानीम कः समयः, इदानीम कः समयः, अब क्या समय है। इदानीम अष्टवादनम, अब आठ बजे हैं। जो भी समय हो घटिका में वह आप बता देंगे। अभी इस घटिका में इतना समय है, इस घड़ी में। तो अगले वाक्य समझेंगे अब हम। देखिए यहाँ पे चित्र भी देखिए, चित्रों की सहायता से अच्छी तरह समझाता है। इदानीम कः समयः, अब क्या समय है।
इदानीम अष्टवादनम, देखिए यहाँ पे अष्टवादनम, अब आठ बजे हैं। सर्वे अष्टवादने भोजनम खादन्ति, सभी आठ बजे भोजन खाते हैं। सर्वे, सर्वे का अर्थ है सभी, सब। सर्वे अष्टवादने भोजनम खादन्ति, सब आठ बजे भोजन खाते हैं। देखिए उदाहरण है यहाँ पे, उदाहरण को देखकर वाक्य बनाओ, ऐसा कहा गया है। ये प्रातः का समय है और ये सायं का समय है। रजनीश, जैसे यहाँ पे यथा उदाहरण दिया गया है, रजनीशः प्रातः काले षड्वादने विद्यालयं गच्छति। रजनीश प्रातः काल छह बजे विद्यालय जाता है। सायं का वाक्य, सायंकाले च षड्वादने अध्ययनं करोति। सायंकाल छह बजे अध्ययन करता है। अध्ययन का अर्थ है पढ़ता है। आगे देखिए दोबारा वाक्य है, देखो साय, ये प्रातः प्रातः का समय है और यहाँ पे दिखाया गया है सायं का, प्रातः सायं। देखिए अब यहाँ पे सर सर षड बजे छः बजे का टाइम घटिका में दर्शाया हुआ था कि छह बजे रजनीश क्या करता है। रजनीशः प्रातः काले षड्वादने विद्यालयं गच्छति, सायंकाले च षड्वादने अध्ययनं करोति। च का अर्थ होता है और, च का अर्थ संस्कृत में और होता है। रजनीश प्रातः काल छह बजे विद्यालय जाता है और सायंकाल छह बजे अध्ययन करता है। आगे देखिए अगला वाक्य, रमेशः प्रातः काले त्रिवादने, तीन बजे को बोला है त्रिवादने, शयनं करोति, सायंकाले च त्रिवादने पुस्तकं पठति। कि रमेश जो है प्रातः काले प्रातः काल तीन बजे सोता है और सायंकाल तीन बजे पुस्तक पढ़ता है। देखिए यहाँ पे पुस्तक पढ़ रहा है। अगला वाक्य बनाएँगे अब हम। देखिए प्रातः का इस तरह से चित्र बनाया गया है और समय यहाँ पे दिया गया है और सायं का इस तरह से चित्र दर्शाया गया है, दिखाया गया है आपको। तो देखिए प्रातः काले दस वादने, समय दिया गया है दस।
दस वादने सूर्यः तपति, रात्रौ च दशवादने चन्द्रः तारकाणि च आकाशे विलसन्ति। प्रातः काल दस बजे सूर्य तपता है और रात्रि दस बजे आकाश में चंद्रमा और तारे बिलसंती करते चमकते हैं। प्रातः काले दस वादने सूर्यः तपति। प्रातः काल दस बजे सूर्य तपता है। रात्रौ च च का अर्थ है और रात रात, रात्रि, रात या रात्रि को दस बजे क्या होता है? दस बजे, दस वादने दस बजे चंद्र तारकाणी च, चंद्रमा और तारे, चंद्रमा और तारे आकाशे आकाश में बिलसंती चमकते हैं। तो इस तरह से आप इसे अच्छी तरह से समझिए, पढ़िए, चित्रों को भी देखिए, चित्रों से अच्छी तरह से समझाता है, देखने में भी अच्छा लगता है। तो इन वाक्यों को आप अच्छी तरह से समझिए। यदि आपको समझना आया हो तो आप कमेंट करके मुझे बताएँ। एक बार मैं दोबारा सारे वाक्य आपको जल्दी जल्दी से समझा दूँ। इदानीं कः समय, अब क्या समय है? इदानीम् अष्टवादनम, अब आठ बजे हैं। दिव्या अष्टवादने विद्यालयं गच्छति, दिव्या आठ बजे विद्यालय जाती है। देखिए दिव्या का चित्र बनाया हुआ है। इदानीं कः समय, इस घटिका में देखिए अब, और इस इस चित्र को भी देखिए। इदानीं कः समय, अब क्या समय है? इदानीं सार्ध चतुर्वादनम, साढ़े चार बजे हैं। अहं सार्ध चतुर्वादनं पुस्तकं पठामि, मैं साढ़े चार बजे पुस्तक पढ़ता हूँ। अब देखिए आगे और चित्र को देखिए। इदानीं कः समय, अब क्या समय है? इदानीं पंचवादनम, अब पाँच बजे हैं। त्वं पंचवादने मित्रं पत्रं लिखसि, तुम पाँच बजे मित्र को पत्र लिखती हो। आगे देखिए चित्र भी देखिए, यहाँ पे चित्र दिया हुआ है। इदानीं कः समय, अब क्या समय है? इदानीम् अष्टवादनम, अब आठ बजे हैं। सर्वे अष्टवादने भोजनम खादन्ति, सब आठ बजे भोजन खाते हैं। अब आगे क्या कहा गया है कि उदाहरणम दृष्ट्वा वाक्यानि रच्यत, उदाहरण को देखकर वाक्य बनाओ। तो देखिए यहाँ पे वाक्य बनाए हुए हैं, यहाँ पे समय दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे छः छः बजे हुए हैं। रजनीशः, देखिए बालक का नाम है रजनीशः। आप कोई भी नाम लिख सकते हैं यदि आपने वाक्य बनाना। रमेश भी लिख सकते हैं, सुरेश भी लिख सकते हैं, अपना नाम भी लिख सकते हैं। रजनीशः प्रातः काले षड्वादने विद्यालयं गच्छति, सायंकाले च षड्वादने अध्ययनं करोति। रजनीश प्रातः काल छः बजे विद्यालय जाता है और सायंकाल छः बजे अध्ययन करता है। आगे देखिए चित्र प्रातः और सायं का। यहाँ पे घटिका में समय देखिए त्रिवादने। रमेशः प्रातः काले त्रिवादने शयनं करोति, सायंकाले च त्रिवादने पुस्तकं पठति। रमेश रमेश प्रातः काल तीन बजे सोता है और सायंकाल तीन बजे पुस्तक पढ़ता है। देखिए इस चित्र में पुस्तक पढ़ रहा है और इस चित्र में सो रहा है। आगे देखिए चित्रों को और समय देखिए, दस बजे का समय है। प्रातः काल दस बजे क्या होता है? प्रातः काले दस वादने सूर्यः तपति, रात्रौ च दश वादने चन्द्रः तारकाणि च आकाशे विलसन्ति। प्रातः काल दस बजे सूर्य तपता है और रात्रि दस बजे आकाश में चंद्रमा और तारे बिलसंती चमकते हैं। तो इस तरह से आप संस्कृत के वाक्यों को बनाना सीखिए, संस्कृत में समय को जानिए कि किस तरह से संस्कृत में समय लिखते हैं। तथा यदि आपको समझना आया हो तो आप कमेंट अवश्य करें तथा अगली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक मेरी वीडियो पहुंचे और आप संस्कृत को सीखें और संस्कृत विषय में अच्छे नंबर लेकर आप उत्तीर्ण हों। धन्यवाद।